उठो पुत्र गजानल कहां चला गया ये किसी और के उठने के पूर्व क्या जाकर तब करने भी चला गया मेरा कजानल वक्तुंड महाकाय बुथ्धि के नरेश रिथ्थि सिथ्थि दाई विगन हर्ता श्री गडेश सुख नाम प्रथम पूच देव तुम विशेश पुमा सवेता के पूर्व जागे तब करने पहुँचेगा जानन आगे जोती समक्ष पढ़ना संधारे अच्रच दुलार संग माता निहारे अब तुम्हारा ध्यान के इंद्रित हो गया गजानन मैं तुम्हे शाब देता हूँ जिन शक्तियों पर तुम्हे इतना हंकार है वो तब तुम्हारे लिए प्यार्थ हो जाएंगी जब तुम्हे उनकी सबसे अध्यादिकाव शक्ता होगी शक्ता हूँ शुमा कुर टेव शुम्हा अषियो शुमा, अषूर समरा यसर्थarte को शुमा कीची असुरों के इस कठिन समय में केवल आप ही हुमारी सहायता कर सकते हैं गुरुवर ये मैं क्या कर बैठा इसके पूर्व की स्थिति हास से निकल जाए मुझे शमा माग लेने चाहिए जैसे भी हो मुझे तो अपना कारिय सिद्ध करना है गुरुवर मैं आपका अपमान करने नहीं आप से सहायता लेने आया हूँ एक शाप के कारण में असुर बना और अब मेरे उपर एक महा संकट छाया है असुरों के कुलगुरु होने के नाते अब आप ही मुझे मार्ग दिखा सकते मुझ पर कृपा खीजिए मेरी सहायता कीजिए गुरुवर सहायता कीजिए कैसी सहायता चाहते हूँ मेरी समस्य का समाधान मात्र एक उपाय महादेव और देवी पारवदी पुत्र गजानन के अंत का उपाय मुझे बताःे गुरुवर संभब महादेव के पुत्र को हनी पक्टाने में मैं तुमारी कोई शाहताने का सम्वाइग चले जाऊ और अश्य है चले जाओ चले जाओ गुरुवर ओ, समझा, आप तो महान महादेव भक्त हैं न, गिन्तु अश्रों के प्रती भी तो आपका कोई दायत मैं, आप भूल रहे हैं गुरुवर अश्रों ने आपको तब स्विकार किया था, आपको अपने गुरु का पद देकर आपको सम्मानित किया था जब देवताओं ने आपका द्रसकार किया था, इसलिए आप अश्रों की सहायता के कर्तव्य से अपना मुख नहीं मोड सकते आपको सम्मानित किया था, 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 गजनन जो तब कर रहा है उससे उसे अपनी शक्तियों का ज्यान हो जाएगा और यदी ऐसा हो गया तो फिर कोई उसका अंत नहीं कर सकेगा इसलिए यदी तुम उसका अंत करना चाहते हो तो ये कार तुम्हें अधी करना होगा उसके और शक्तिशाली बनने के उसका तब संपन होने के पूर रहा किन्तो गुरुवर्ण हमने तो अने को प्रयात न किये किन्तो हर बार असफ़ता ही हमारे हाथ लगी क्यूकि ये प्रत्म तुमने केलाश करने की भूल की केलाश में तुम उसे कुछ नहीं कर सकोगे गजनन को हानी पोचानी है तो तुम्हें उसे केलाश सिर्थ बाहर लाना होगा केलाश से बाहर गुरुवर किन्तु कैसे गजनन की साधना सफल होने के पूर स्वर्क पर आक्रमंट करना होगा उस पर अपना अधिपत इस्थापित कर वहां इस धित अम्रित का पान करो जिससे तुम अपराजय हो जाए फिर तुम गजनन के तब को भंग कर सकोंगे उसका हरन कर उसका अंत अम्रित पान करोंगा मैं उचित सुजाओ दिया है गुरुवर जिन्तुस बरन रहे संदूरा तुम्हारे पास बहुत कम समेश है समरन रहे ठान में का जानन ऐसे हुवे तल्ली रितुओं के पदलाव सब प्रभाव ही पाहरी बाता वरंधि हो भले अशान पार्वती सुत शान्त ग्रिड और विक्रान तुम्हारे पार्वती की नरीश दिन्त जिन्त गाई दिन्त वर्लाश की नरीश पुझे दे, पुझे दे, पुझे दे, पुझे दे मेरे पन में उमड रहे चंताओं का शांत कैसे करें देवी पार्वती का एक फुट्र बैसे ही तेर सेनपती पत पर स्थापत अब ये दूसरा इस तब से अटुलिच शक्ति का स्वामी बनने का प्रयास कर रहा है कदाचित आप भ्यर्थी चिंता कर रहे हैं, बिरगए इस कठोर तब को पून करने में तो गजानन को अने को वर्ष लग जाएंगे जूरिदेव विपत्ती पूर्व सूच ना देकर नहीं आते अचानक यह आकरमन करती ह। भुदा नहीं हूँ मैं गजानन के शंकता ह। किस तरह उसका परिच है उसने हम देवताओं को दिया था इसलिए हम देवताओं की भलाई इसी में है कि हम सतर करें कदाचित वो तप में सफल हो उन्हा आप सभी देवताओं का अफमान करेगा और मुझसे मेरा सिहासन आवश चिन देगा चिनेगा आवश चिनेगा आवश चिनेगा तुमारा सिहासन देवराजंद्र किन तो गजानन द्वारा नहीं मेरे द्वारा सेंद्रा दोश्टासुर्फ। तुने पुना यहाने का तुछ साहस कैसे किया। अतिथी का सत्कार किया जाता है। तिरसकार नहीं। लिणूरा। जो बिनाने मंत्र नाते हैं वो अतिथी नहीं। शत्रू होते है। आज तुम यहां से पचकर नहीं जाओगे। मुर्खता नहीं देवराज, अपनी बुद्धी का प्रियोग करो, अन्यता विवश होकर, मैं ही वश में करूँगा तुम्हारी बुद्धी जुगाओ अपने अस्त, अभी इसी एक्षर्ण, अब तुम सभी मेरे नियंतर्ण में हो, उचित है अब अंद्रदेव, तुम्हारे सिंहासन पर अब मेरा अधिकार है, हट जाओ मेरे मार्क से अब जो कार्य करने आया हूँ, अब जो कार्य करने आया हूँ, वो प्राप्त करना है मुझे, अमरिक चाहिए मुझे वो थी, आया हूँ, भूड़ जो कार्य कार्य करत दुम्हारे स करें अब अब तो तब से उत्पन्य और्जा का आभास तो हो रहा है मुझे अर्धात, अब मुझे तब को अगले स्थर पर ले जाना होगा किन्तो ये मुझे कैसे ग्यात होगा, कि वो अगला स्थर क्या है गजानन्द, मैं तुम्हारा मार्क दर्शन करूँगा तुम्हें इस तब को पूर्ण करने का मार्क दिखाऊँगा धन्यवाद किंग तु आप कौन है पहचानों मुझे का जानन्त मैं ही परम्रम हूँ महागणपती हूँ तुम्हारे तब में तुम्हें सफलता दिलाने में मैं तुम्हारी सहायता करूँगा मुझे अमृत चाहिए जिसमें तनिक भी विलंब नहीं हो सकता तुम्हें अमृत पर तो कड़ी सुरक्षा है और उसे भेद पाना अतियंत कटिन केवल ध्रिदेवों की अनुमती से ही सुरक्षा चक्र को भेद कर अमृत तक पहुंचा जा सकता है चार सुरक्षा घेरों में बटे इस सुरक्षा चक्र के प्रथम घेरे पर यक्ष गंधर्व और देवताओं के साथ स्वायम देव शिल्पी विश्व कर्मा जी अमृत की रक्षा करते है और दूसरे घेरे की रक्षा दिव्याग्नी रेखाएं करती है उनसे टक्राने वाला भस्म होकर अपने प्रांड खो गड़ता एक विग्राल दिवी चक्र रूपी है दृतिय घेरा तो इतना भयंकर है कि उसकी कल्पना से ही भै लगता इस विशाल चक्र के नुखीले लोह दंत सदैव ही गति मान रहते चक्षा भर में किसी को भी काट सकते हैं और चौथे घेरे पर दो विशेले भयानक नाग सदैव अमृत की निग्रानी में रहते हैं उनकी दृष्ट्री मात्र के पढ़ने से कोई भी जीव शंड भर में भ इन तक तासत्म से मुक्त कराना चाहते थी माता के प्रती उनके निश्था देख त्रीदेव उनस्याती प्रसन हूँ और माता की सेवा के लिए इतना अपार साहस करने के लिए च्रीहरी ने उन्हें अपना वाहन बना लिया जो कोई और कर चुका है वो मेरे लिए भी शेकर ले चलो मुझे वहाँ जो आप गया है अम्रित का पाहन करना अनिवार यह मेरे लिए अब अपने नेत्रबंद करो और अपना संपूर्ण ध्यान अपनी रीड के मूल पस्थित अपने प्रधम चक्र पर केंद्रित करो यह तुम्हारा मूलाधार चक्र है गजानन तुम्हारे सुप्त ग्यान का अधार मूला चक्र जो कुंडिलेनी शक्ति का मूल भी है किंतु वो शक्ति अभी गहरी मित्रा में है अपने इस चक्र को जागरित कर मुझे पाने की आत्रा आरंब करो तुम्हारे भीदर कुंडिलीनी शक्ति जाग्वित हुई है जिसकी अपार उर्चा के कारान तुम्हें कश्ट हो रहा है अपना ध्यान केंद्रित रखोगा जाना नुगा स्थिर रहने का प्रेत्न करो ये शक्ति मेरे भीदर की नगर आत्मक्ता को जला कर मुझे पवित्रता प्रदान कर रही है कुछ पाने के लिए कश्ट तो सहना ही होता है मैं सहूंगा इस कश्ट को अपने उपर प्रभावी नहीं होने दूँगा सभी मुझ में ही हैं और मैं ही सब में हूँ जाने जाने बहुत जबे बजे देव जबे बजे देव गजनन का तब ती विकती सहागे पढ़ रहा है तुन्दुरा कशी ज़िता कर अम्रित तक पहुचना हो करने तब बहुत दिलंब हो जाएगा ये नेग इतने अशंद क्यों है कहीं कोई संकट तो नहीं मुझे सतर्क रहना होगा गेंद्रा जिंज यहां की दिंद्रा जिंद्रा खिंद्रा जिंद्रा जाएगा अम्रित अलीः खिंद्रा अजय क्यों है देव राज इंद्र, सूर्य देव, वायू देव, अगनी देव, आप सभी यहाँ यह तो एक सुखद आश्चरिय है प्रणाम देव शिल पे विश्व करमा जी आई देवराज इंद्र, यहाँ अमरित लेने आया हूँ हमें आगे बढ़ने दीजी अमरित, केंदु देवराज, आपको तो ज्यात है प्रिदेवों की अनुमती के बिना यह संभो है मैं आपको आगे नहीं बढ़ने दे सकता अनुमती नहीं मांग रहा हूँ आदेश तेरा हूँ आपको यह अकस्मात देवराज इतना अनुचित आदेश क्यू दे रहे हैं आपको आश्चर यह है देवराज और अन्य देवता एक असु को लेकर आया है यहां प्रतीत होता है देवी पार्वती के पुत्र गजानन की शक्तियां जागरित हो चुकी है यदि सिंदूरा अभी भी अमरित तक नहीं पहुचा तो कदाचिता बहुत हिलंब हो चुका है प्रतीत होता है देवी पार्वती के पुत्र गजानन की शक्तियां जागरित हो चुकी है यदि सिंदूरा अभी भी अमरित तक नहीं पहुचा तो कदाचिता बहुत हिलंब हो चुका है नमामी देवा नमामी देवा भैगन राजा नमामी देवा उठो पुत्र गजानन कहां चला गया यह किसी और के उठने के पूर्व क्या जाकर तब करने भी चला गया मेरा कजानन वक्तुंड महाकाय बुत्थि के नरेश रिथ्थि सिथ्थि दाई विगन हर्ता श्री गडेश सुमुख नाम प्रथम पुच्य देव तुम विशेश रिथ्थि सिथि दाई विगन हर्ता श्री गडेश उमा सवेता के पूर्व जागे तब करने पहुचेगा जानन आगे जोती समक्ष पढ़ना संधारे अच्रच धुलार संग माता निहारे तब में विनायक रमे लगाय ध्यान माता के उपस्थिती का भिनाई भाव अब तुम्हारा ध्यान के इंद्रित हो गया गजानन मैं तुम्हे शाब देता हूँ के जिन शक्तियों पर तुम्हे अतना हंकार है वो तब तुम्हारे लिए प्त्यारत हो जाएगी जब तुम्हे उनकी सब से अत्यधिका वस्शक्ता होगी लिए अदित्व